आज के इस वीडियो में क्लास टेंथ साइन्स चैप्टर फर्स्ट केमिकल रियाक्शन एंड एक्वेशन को कम्प्लीट करवाऊंगा और एक बात की गैरेंटी देता हूं है कि इससे बहतरिन कंटेंट अभी तक यूट्टूब पे एवलेबल नहीं है ठीक है प्लीज अगर य चैप्ट केमिकल रियाक्शन जानने से पहले एक चीज़ में आपको बताओं हमने चोटे क्लास में पढ़ा है कि क्या होता है और उसमें भी आपको यह पता होना चाहिए कि आपने चोटे क्लास में अलड़ी पढ़ा भी है क्या अब देखें केमिकल चैंज की बात करें तो यह इस चीज के बारे में आपको पता होना चाहिए चोटे क्लास में अलड़ी पढ़ा चूके होई है कि अगर कोई सबस्टांस हो अपनी प्रोपरिटी पूरी तरह से लॉस करते है अपनी प्रोपरिटी पूरी तरह से लॉस कर दे तो मैं बोलूगा केमिकल चैंज हुआ जैसे ओडन कोई ब्लॉक है आपने उसको बन किया और वो कोल में कनवर्ट हो गया ठीक है तो क्या यह जो कोल है अब वूड में कनवर्ट हो सकता है नहीं फिजिकल चैंज की बात करें तो आइस जो है वो वाटर में कनवर्ट हो गया अब वाटर आइस में कनवर्ट हो सकता है बिलकुल हो सकता है तो फिर यहां पे जो रियाक्शन आपको देखने को मिल रहा है या जो चैंज देखने को मिल रहा है यह कैमिकल चैंज है और यहां पे है फिजिकल चैंज मतलब यहाँ पर interchangeable है, एक से दूसरा दूसरे से पहला, बट यहाँ पर ऐसा पॉसिबल नहीं है, chemical change पर, और simply यही चेंज हम इसमें पढ़ेंगे chemical reaction, तो chemical reaction की बात करें, यहाँ पर definition की, तो chemical reaction को आप ऐसा divide कर सकते हो, की chemical reaction, यहाँ ऐसे मैं बोलू, chemical reaction in which a substance और substances, क्योंकि एक single substance नहीं होगा, एक से ज़्यादा भी हो सकता है, तो यह तो एक single substance हो, यह एक से ज़्यादा substance हो, undergo chemical change to produce a new substance, with entirely different properties, properties भी क्या हो, पूरी तरीके से different हो, देख लो आप, wood और coal के, properties में different आपको मिलेगा, साथ में color में भी change हुआ, जिए wood, coal में, charcoal में convert हो रहा था, तो फिर, यहाँ से heat भी produce हो रही थी, light भी produce हो रही थी, लेकिन in case of ice to water, color में कोई changes देखने को नहीं मिला आपको, और यह जो ice, fluid में convert हुआ, water में convert हुआ, तो अभी भी यह H2 के molecule हैं, इसमें भी है, चाहें वो ice हो, या फिर water हो, H2O के molecules available हैं दोनों में, फिर, बस state change हुआ है, कुछ example से और clear करते हैं, जैसे H2, react with O2, it gives H2O, वैसे हैं, sodium, react with H2O, it gives sodium hydroxide, अब देखो, यहाँ पर properties, hydrogen आपका gas है, oxygen भी gas है, बट जो product बना, वो आपका liquid है, sodium आपका solid है, water आपका liquid है, और यह जो solution बना, वो aqueous form में बनेगा, ऐसे ही बात करें, charcoal, carbon को burn कर रहे हो, oxygen के presence में, CO2, तो यह देखो, carbon आपका solid, oxygen, gas है, और यह carbon dioxide, फिर gas बन गया, तो कुछ चीज़े clear हो रही है, अब आप चाहो कि carbon dioxide को convert कर दो, carbon में और oxygen में, तो यह possible नहीं है, clear है, H2O, इसको अगर हम चाहें, तो electrolysis process से इसको separate कर लेते हैं, है ना, बेट अगर मैं sodium hydroxide को चाहूँ, कि इसे sodium और H2O में convert कर लूँ, तो easily possible नहीं है, एक बात और मैं clear कर दूँ, यहाँ पर, difference की, देखो, अगर A से B बना, ठीक है, और B से 1 में convert करनी के लिए, आपको कोई chemical process ना करना पड़े, इस बात का भी ध्यान रखेंगे, कोई chemical process ना करना पड़े, कोई chemical reaction ना करना पड़े, तो ही वो physical change है, अगर मालो A से B बना, और B से A change हो भी जाता है, बट वहाँ पर chemical reaction के वज़ा से हुआ, तो भी वो क्या है, chemical change है, इस बात का ध्यान रखेंगे, इस case में भी जैसे कि मैंने बताया आपको H2O, यह H2O और O2 में convert होता है, तो भी direct नहीं होता, यहाँ पे भी chemical reaction होता है, हम acid डालते हैं इसमें, और फिर current pass होता है, फिर reaction होता है, तो इस तरह से आपने देखा, कि chemical reaction क्या होते हैं, और उसके कुछ examples, अब बात कर लेते हैं कि किसी भी chemical equation में दो पार्ट होते हैं, एक reactant और एक product, reactant इस species होते हैं जो reaction में participate करते हैं, product होता है after reaction जो form हो, clear, कहने का मतलब यहाँ पे जो आपका H2 है और O2 है, यह reactant है, और जो O2 है, यह आपका, product है, वैसे ही sodium और H2O यह आपके reactant है, और यह आपका product है sodium hydroxide, ऐसे ही carbon और oxygen reactant है, और carbon dioxide आपका product है, अब सवाल यह, कि reaction chemical है, जो change हो रहा है, वो chemical change है, यह physical change है, यह कैसे पता करें, तो देखो, इसके कुछ observation है, वो देखने को अगर मिलता है, तो मतलब वो chemical change है, chemical reaction है, अधरवाई यह physical reaction है, physical change है, तो सबसे पहले मैं लिग देता हूँ, how to check chemical change, या फिर हम किसी chemical reaction को कैसे identify करें, तो जो सबसे पहला आपका observation देखने को मिलेगा, change in state, यह दोनों में होता है, तो इससे clear नहीं कर पाओ गए है न, बट यह दोनों में होगा, क्योंकि physical में भी और chemical में भी, second, evolution of gas, evolution of gas, तो यह सबसे important है, और सबसे easy way है किसी chemical reaction को identify करने का, कि अगर वहाँ से gas का evolution हो रहा है, कोई नया gas मिल रहा है, obtain हो रहा है उस reaction में, तो मैं बोलूँगा कि वो एक chemical reaction है, physical में ऐसा नहीं होता, यह बात ध्यान रखेंगे, gas का evolution physical में नहीं होता, बट chemical में होता है, change नहीं state के बात करें, तो फिर आप धोखा खा जाओगे, क्योंकि जब ISO है, fluid में, liquid में convert हुआ, तो state ही तो change हुआ, बट क्या उसे हम chemical change बोलेंगे क्या, नहीं, वो physical change है, तो कि वह बात चेंज नहीं state के basis पे, हम किसी chemical change और physical change में, differentiate पैदा नहीं कर सकते, clear, next, change in color, and fourth, change in temperature, अब चारों में मुझसे ये पूछा जाए, कि सबसे basic observation बताओ, कौन सा है, तो ये दोनों है, change, evolution of gas, and change in color, बात करें, change in temperature का, तो ये physical में भी होता है, physical में भी होता है, ये observation आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि, आपका ice water में convert हुआ, तो after some time, उसका temperature भी change होगा, clear है, तो वो physical change में भी, ये चीज़ देखने को मिल जाती है, बात आपके ये दो, evolution of gas, और change in color, ये आपको देखने को नहीं मिलेगा, इसमें physical change में, एक और मैं note कर देता हूँ, वैसे NCRT में लिखा नहीं है, ये observation के point में, but formation of precipitate, ठीक है, short miss को PPT बोलते हो, देखो, ये PPT होता क्या है, तो ये एक insoluble solid है, ठीक है, ये hard वाला solid नहीं होगा, soft X solid हो जाता है, जैसे कि आप simply घी को separate करते हो, exactly वैसे ही ये insoluble solid होता है, ठीक है ना, और word equation क्या होता है, देखो किसी भी chemical reaction के, अगर हम बात करें, जैसे मैं बोलू, कि when sodium reacts with water, it gives sodium hydroxide and hydrogen, ठीक है, तो ये statement थोड़ा सा लंबा हो गया, time भी लगएगा लिखने में, बट इसी चीज़ को अगर हम word के form में, express करते हैं, represent करते हैं, तो फिर क्या होगा, sodium है, sodium लिखा, plus का sign हमने दे दिया, कि sodium react किस से कर रहा है, तो water से, it gives, arrow दे दिया हमने, sodium, hydroxide, and hydrogen gas, यह निए किसी chemical reaction को, अगर word के form में express करते हैं, simply इसी को बोलते हैं, word equation, clear, next आपका chemical equation क्या है, तो देखो, chemical equation जो है, एक symbolic representation है, यहने किसी chemical reaction में, जो भी compounds या molecule, participate कर रहे हैं, उनके symbol से, represent कर देते हैं, for example, जैसे हमने word equation में, sodium, water, तो sodium के लिए क्या, Na होता है, water को H2O से represent करते हैं, it gives sodium hydroxide को NaOH, और hydrogen gas है, to H2O से, तो यह जो, किसी chemical reaction को, symbolic form में लिख दे, तो इसी को आप बोलते हो, chemical equation, चीक है, बट जब आप reaction को लिख देते हो, equation जब हमने represent कर दिया, तो इस case में होता क्या है, reaction अपने से balance होते नहीं, उसे करना पड़ता है, मतलब, दोनों side, number of atoms, different होते हैं, जब हम reaction को लिख देते हैं, तो दोनों तरब, number of atoms, different हो सकते हैं, तो जिस case में, number of atoms, equal ला हो, दोनों side, तो वैसे case में, उस chemical equation को, हम बोलते हैं, unbalanced chemical equation, अगर अगर दोनों side, product side और reactant side, number of atoms, equal हो जाएं, तो ऐसे equation को बोलेंगे, balanced chemical equation, अब जैसे कि आपके सामने, example है, चेक कर लेते हैं, यह balanced है या नहीं है, देखें, reactant side में, sodium के एक atom, product side में भी sodium का एक atom, आते हैं, water पे, इधर देखें, hydrogen के दो atom है, जबकि product side देखो, तो hydrogen के 3 atom है, बात बिगड गई, मतलब यह reaction जो है, unbalanced है, यह जो equation है, वो unbalanced equation है, clear, और oxygen तो है, oxygen ठीक है, but hydrogen, number of hydrogen atom different है, तो इसलिए इसे हम क्या बोलेंगे, unbalanced, unbalanced, chemical equation, यहनि किसी chemical equation में, number of atoms, product side और reactant side, equal नहीं हो, तो वैसे equation को मैं बोलूँगा, unbalanced chemical equation, clear, तो अब जानेंगे, कि reaction को balance कैसे करते हैं, तो आईए देखते हैं, reaction को कैसे हम balance करें, पहला example है, आपका, when hydrogen reacts with oxygen, it gives water, तो reactant side में आप चेक करें, hydrogen 2 है, product side में फिर hydrogen 2 है, reactant side में oxygen 2 है, जबकि product side में, केवल single atom है, तो इस case में क्या करोगे आप, कि product side में 2 से into करोगे, धियान रहे कि 2 से into, आप separately atom के साथ नहीं करोगे, ठीक है, पूरे molecule में करें होगे, तो hydrogen अभी स्थरा से तो 4 हो क्या, क्योंकि 2, 2 जा 4, तो ऐसे case में, hydrogen को हमें balance करना होगा, 2 से यहाँ पे into कर दूँगा, हमें, clear, next, sodium react with H2O, it gives sodium hydroxide and hydrogen gas, reaction balance है, देख लेते हैं, तो sodium के एक atom, product side में भी एक ही है, hydrogen के दो atom, product side में 3 हैं, अब देखो, यहाँ पे मामला खराब हो जाता है, कि अगर ऐसा हो, कि reactant side में, एक single hydrogen हो, ठीक है, ध्यान रखना, तो आप balance करने के लिए, सबसे पहला काम करो, कि उसको odd में ले आओ, यानि hydrogen 1 है, तो जो, sorry, even में ले आओ, तो उसे हम 2 से multiply कर देंगे, मतलब 2 से आपको into करना पड़ेगा, इससे फायदा क्या हुआ कि 2 और 2, 4 हो गया, 2 और 2, 4 हो गया, पहले 3 था, अब 4 हो गया, अब जब यह 4 बन गया, तो यहाँ पर फिर 2 से into करतेंगे, तो यह simply आपका hydrogen भी 4 हो गया, और oxygen भी 2 हुआ, प्रोड़क्ट साइड में भी oxygen डबल हो गया था, लेकिन sodium अभी भी reactant साइड में single है, तो यहाँ भी 2 से into कर दो गया, clear, अब यह आपका reaction overall balance हो चुका है, एक सवाल यहीं पर दिमाग में चल रहा हुगा, कि सर, reaction को balance क्यों करते हैं, देखो, law of conservation of mass बोल लो, आफ्टर reaction उतने ही atoms बिलेंगे, ऐसा नहीं होता कि किसी chemical reaction हो, और उसमें atom ही गायब हो जाए, atoms कम हो जाए, increase हो जाए, decrease हो जाए, तो इस बात का ध्यान रखना, law of conservation of atom, कि according या उस चीज़ को हम fulfill करने के लिए, reaction को balance करना जरूरी है, नहीं तो हम यह समझेंगे कि यह reaction हुआ और यह atom, कम हो क्या, बढ़ गया, घट गया, लेकिन ऐसा नहीं होता, किसी भी chemical reaction में atoms का, atoms में बढ़ोतरी या घटोतरी नहीं होती, next, carbon, देखो carbon बोल लो, यहाँ पे charcoal बोल दो, तो when charcoal reacts with oxygen, it gives carbon dioxide, simply, इसका combustion होता है, react का मतलब combustion हुआ यहाँ पे, इसको burn किया गया, reaction चेक कर ले, balanced है, बिल्कुल carbon भी एक है, oxygen 2 है, balanced है यह, तो अब इसके साथ कुछ करने के जरूत नहीं है, already balanced है, तो अगर question में दिया भी हो, तो जैसे है, वैसे हैं लिखते हैंगे, D, sodium और oxygen react with, gives, Na2O, तो sodium balance नहीं है, और oxygen भी balance नहीं है, तो क्या करूँगा मैं, sodium को balance करने के लिए, reactant side में पहले 2 से into करूँगा, ठीक है, लेकिन अब oxygen balance नहीं हो पाया, प्रोक्ट side में, तो फिर 2 से इधर into करूँगा, बट अब sodium जो हो गया, वो हो गया 4, इसलिए फाइनली अब आप force into कर दोगे, sodium में, अब यह reaction हो चुका है, balance, next है, ammonia react with HCl, ammonia react with HCl, it forms NH4Cl, ammonium chloride, okay, reaction चेक कर ले, balance है, तो nitrogen 1 है, nitrogen 1 है, hydrogen 4 है, इधर भी hydrogen 4 है, chlorine का 1 atom, chlorine का 1 atom, तो यह reaction भी already balance है, इसे balance करने की कोई ज़रत नहीं है, बढ़ते हैं, अगले question पे, next question है मारा, calcium oxide H2O, it gives calcium hydroxide, calcium 1 है, calcium भी 1 है, product side भी, oxygen चेक कर ले, तो oxygen 2 है, product side में भी oxygen 2 है, ठीक है ना, hydrogen 2 है, hydrogen यहाँ भी 2 है, तो यह भी reaction अलरडी balance है, next, copper react with oxygen, oxygen, copper oxide फॉर्म कर लिया, और, oxygen यहाँ पे balance नहीं है, तो क्या करों के, oxygen को balance करने के लिए, 2 से इंटू मुझे यहाँ करना पड़ेगा, फिर copper को balance करने के लिए, मेरे को reactant वाले copper में, 2 से इंटू करना पड़ेगा, next, CH4O2, methane react with O2, देखो, यहाँ पे methane हो, है ना, ethane हो, propane हो, यानि जो hydrocarbon होंगे, इनका combustion होगा, तो यह carbon dioxide और H2O release करेंगे, हमेशा दियान रखना, चाहें वो 3 carbon का हो, 4 carbon का हो, 5 carbon का हो, यह हमेशा CO2 और H2O ही देंगे, क्लिए, तो carbon पहले balance कर लिया जाए, तो carbon देखा, एक है, बात करें, oxygen की, oxygen 2, नहीं, लेकिन oxygen इधर 3 हो गया, तो जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया, कि जब इस तरह से दिखे, odd में आ रहा हो, तो इसको even बना लो, 2 cent डू कर लो, simple, तो अब यहां से hydrogen हो गया, आपका 4 और oxygen आगया 4, आप देखो, overall reaction balance हो चुका है, J, C6, H12, O6, react with O2, it gives, CO2 and H2O, यहां पर भी reaction को balance कर लेते हैं, तो oxygen आपका 8 है, ठीक है, और दूसरे साइट देखो, तो oxygen आपका है कितना, 3, मैंने बोला, odd से even कर लो, ठीक है, तो क्या करूँगा मैं, 6 से अगर into कर लो, 6 से, तो oxygen आपका directly 8 हो जाएगा, लेकिन hydrogen 12 हो आपका, तो hydrogen भी 12 है, balance तो है, tension नहीं लेना, फिर, carbon जो है, वो 6 हो गया, तो फिर carbon को, यहाँ पे CO2 में 6 से into करना पड़ेगा, इससे क्या हुआ अब, देखिए, अब carbon, 18 हो गया है, 18 हो गया, 6 तूज़ा 12, और 18, तो अब क्या अगर हो गया आप, 6 था ही, 6 से यहाँ प into कर दोगे, देखलो अब reaction balance है, बात करें, types of chemical reaction की, पहला, आपका है combination reaction, नाम से इंग clear है, कि कुछ combine होना, तो chemical reaction है, तो यहाँ पे क्या combine होंगे, atoms या molecules, आपस में combine होकर, कि यह इतने species को जन देंगे, ठीक है, तो, अभी जितने भी हमने previous, examples लिये थे, वो सारे के सारे आपके combination थे, ठीक है, जिसमें एक से ज़्यादा product बन रहा थे, उसे combination के अंदर हम consider नहीं करते हैं, बट जहाँ पे, दो या दो से ज़्यादा substance आपस में combine होकर, कि अगर एक single product को दे रहे हैं, मतलब वो combination reaction है, ठीक है, तो आप इसको कैसे define कर सकते हो, combination reaction को, a reaction in which two or more reactants combine to form a single product, is called combination reaction, for example, जैसे मैंने बताया था आपको, hydrogen और nitrogen, यानि H2 और N2 आपस में combine होकर के, आमोनिया देते थे, ठीक है, ऐसे ही था आपका, copper react with oxygen, it gives copper oxide, वैसे ही calcium oxide, react with H2O, it gives calcium hydroxide, तो यह जितने भी example है, यह आपके combination reaction के example है, एक बात आपको बता दूँ मैं, जब कोई भी chemical reaction होता है, तो वहाँ पर दो बाते बहुत important है, या तो वहाँ से energy release होती है, या फिर उसे energy provide की जाती है, definitely यह दो चीज़े होनी वाली है, तो जिस chemical reaction में, energy बाहर निकले, अब energy बाहर निकलने का मतलब क्या है, heat बाहर निकले, heat का evolution हो, तो ऐसे reaction को, ऐसे chemical reaction को, exothermic reaction बोलते हैं, जहाँ पर energy exit करे, और जिस case में energy enter करे, energy provide की जाय reaction को करवाने के लिए, ऐसे reaction को हम बोलते हैं, endothermic reaction, clear, अब बात करें, इस calcium oxide और water के reaction की, जब यह आपस में combine होते हैं, तो calcium hydroxide बनता ही है, साथ में, huge amount में, heat भी बाहर निकलता है, ठीक है, तो इस reaction को क्या बोलेंगे, exothermic reaction, अब आपसे question होगा मेरा, CH4, react with, यह इसका combustion कर रहा है, react with oxygen बोल रहा हूं, मतलब इसका combustion हो रहा है, तो यह carbon dioxide, H2 produce करता है, यह आपका simply methane है, okay, methane का reaction हुआ, oxygen के साथ, एक बात में आपको बता दूँ यहाँ पे, यह भी doubt हो सकता है, जैसे मान लो, आपने charcoal को जलाया हूं, ठीक है, वो ऐसे तो जलेगा नहीं, ऐसा नहीं है कि charcoal है, कि रोशीन उस पे डाल दिया, जलना सुरू कर देगा, एसा तो नहीं होगा ना, उस reaction को करवाने के लिए, आपको सुरू में, initially आपको energy प्रोवाइड करने ही पड़ेगे, आपनी starting में करवाया, continue आप उस energy को देनी रहते, एक बर आपने उसमें आग लगा दी, और वो reaction होए जा रहा है, अब हो रहा है, जल रहा है, combustion हो रहा है, तो वहाँ से heat, gas, energy बहार निकल रही है, तो वो भी एक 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 जोधर्मिक reaction है, तो इस बात का ध्यान रखना, यह किसी भी chemical reaction में, अगर आप continue energy supply कर रहे हो, तो फिर वो एंडोधर्मिक ही है, लेकिन अगर reaction को आपने प्रोशिट करवा दिया, और वो reaction अब होए जा रहा है, तो फिर उस case में, आप exothermik बोलोगे, साइद मेरी बात क्लिर है, तो उससे यह डिसाइट नहीं करोगे, वो exothermik है या endothermik है, अब उसके बात से, क्या उसे continue energy supply की जा रही है, या नहीं, अगर energy continue supply की जा रही है, इसका मतलब वो endothermik reaction है, और initially आपने energy प्रोवाइड कर दी, और उस energy को आपने प्रोवाइड करें, उसे अलग कर दो आप, अब वो खुद energy अगर produce कर रहा है, तो मैं बोलूँगा कि वो exothermik reaction है, ठीक है, आपका जो respiration process है, ये भी exothermik process है, क्योंकि इस process है, हमारी body को energy मिलती है, क्योंकि हम food जो लेते हैं, उसको digestion करती है, हमारी body digest करती है, और फिर वहाँ से energy मिलती है, तो इस process को ही respiration बोलते हैं, तो finally respiration एक exothermik process है, सेकेंड है हमारा decomposition reaction, बात करें इस reaction की, तो ये बिलकुल opposite होता है, किसका? combination reaction का, यानि combination reaction में क्या हुआ, दो substance आपस में combine होकर के, एक single product को form कर रहे थे, जबकि इस case में, एक single substance convert होकर के, दो या दो से ज़ादा product देगा, या दो या दो से ज़ादा substance में convert हो जाए, तो ये एक दुसरे के reverse है या नहीं है, अब इसके example देखते हैं, इसका example बताओ, इससे पहले हम यह भी जान लेते हैं, कि decomposition होने के लिए क्या-क्या जरूरी है, क्या-क्या provide करना पड़ता है, तो देखो, decomposition कई तरीके से होते हैं, decompose करने के लिए बात तो ध्यान रखना पड़ेगा न, कि तोड़े रहो आप किसी चीज को, आपको energy supply करनी पड़ेगी, और energy supply करनी पड़ेगी, मतलब decomposition reaction जो है, एक endothermic reaction है, जितने भी decomposition reaction होंगे, यह सारे के सारे endothermic होंगे, क्योंकि आपको energy continue supply करनी पड़ेगी, जब इस substance कोई decompose होगा, अब बात करें, कि किस-किस form में, energy को हम provide करते हैं, decompose करवाने के लिए, एक तो होगे आपका heat, जिसी के basis पे आप बोलते हो, thermal decomposition reaction, दूसरा हो जाता है आपका, electrolytic decomposition reaction, sunlight के presence में decompose हो रहा है, तो उसे आप बोलोगे photo decomposition, या फिर उसे photo-lisive भी बोलेंगे, तो पहला होगे आपका thermal decomposition, मतलब यहाँ पे decompose करने के लिए, हम heat के form में energy को supplied करते हैं, इसलिए इसे बोलेंगे, thermal decomposition reaction, clear, कुछ examples देखते हैं इसके, जैसे, iron sulfate है, FeSO4, ठीक है, आप इसे heat कर दो, किसमें convert हो जाया था, ferric oxide, sulfur dioxide, and sulfur dioxide, बहुत important reaction भी है, साथ में देखो, मैं यह भी बता दू आपको, कि यहाँ पे color में change होता है, जैसे कि iron sulfate है, तो यह blue color में, sorry, blue color में आपका copper sulfate होता है, ठीक है, तो, यह green color में होता है, ठीक है न, iron sulfate, बट यह जैसे decomposition हुआ इसका, तो feric oxide बना, यह आपका redis brown, ठीक है, तो reaction में यह भी दिया सकता है, कि एक substance जिसका color green है, after decomposition, वो redis brown में change हो गया, तो इसका मतलब reaction किसका है, iron sulfate का है, जो decompose होकर के feric oxide में convert हुआ है, clear, next है आपका electrolytic decomposition reaction, मतलब कि यहाँ पे decompose करने के लिए, जो energy supplied के जा रही है, वो electricity के form में, ओके, यहाँ पे, H2O, और उसमें acid हम ले लेते हैं, और electricity पास करवा देते हैं, current, तो यह जो H2O है, decompose होकर के, H2 और O2 में convert हो जाता है, इसमें एक important question पूछा जाता है, तो पहले यह जान लो आप, कि जब H2 decompose हुआ, तो सबसे पहले तो H2O और O2 का evolution हुआ, साथ में, यह पूछा जाएगा कि oxygen कहां पे collect होगा, hydrogen gas कहां पे collect होगा, तो oxygen जो होता है, वो anode पे, यह आपका anode पे, और H2 cathode पे collect होगा, reaction को balance कर लेते हैं, तो फिर, oxygen को balance करने के लिए 2 से into करो इदार, तो hydrogen को भी balance करना पड़ेगा, 2 से multiply करके, तो hydrogen के जो molecule है, वो 2 मिले, और oxygen के जो molecule मिले, 1, मतलब, जो cathode पे, जो gas collect होगी, उसकी जो amount होगी, anode पे collect हुए, gas से 2 गुनी होगी, double होती हैं, ओके, यानि, जब electrolytic decomposition reaction होता है, H2O का decomposition होता है, तो यहाँ पे जो gas बाहर निकलती है, एक की volume, दूसरे gas की volume से 2 गुनी होती हैं, और कौन सी gas है, तो hydrogen gas, नेक्स आपका photo decomposition reaction, यानि यहाँ पे decompose करने के लिए, हम light को pass करवाते हैं, sunlight को, ठीक है, इसलिए इस reaction का दूसरा नाम, photolysis भी है, खास करके यहाँ पे, metal highlights जो होते हैं, वो sunlight के presence में, exposed हो जाते हैं, for example, agcl, silver chloride, sunlight के presence में रख दिया इसे, तो यह ag, और cl2 gas, बाहर हो जाता है, ठीक है, अब यहाँ पे ag का जो color होगा, वो change हो जाए, और इसका color, gray हो जाता है, वैसे agcl का जो color होता है, वो आपका white होता है, clear, अब चाहें वो azbr हो, या agi हो, यह सारे के सारे, decompose हो करके, az और उनका molecules बन जाएगा, जैसे br हो तो b2 बन जाएगा, लेकिन silver का color, यह gray सी ही रहेगा, बात करें displacement reaction की, next reaction, displacement reaction, displacement नाम से clear है, कि किसी चीज को displace किया जा रहा है, मतलब, पहले से कोई था present है, उसको किसी और के द्वारा replace कर दिया गया, आद देखो, example, जैसे, Fe, copper sulfate के साथ रियक करेगा, तो यह iron sulfate, and यह copper जो होगा, separate हो गया, तो simply आपको दिख रहा है, कि किसको displace किया गया, copper को किसके द्वारा, iron के द्वारा, इसके पीछे का region क्या है, इसके पीछे का region यह है, कि iron की जो reactivity होती है, वो copper से ज़ादा है, और highly reactive metal जो होगा, है ना, उसके compound से, है ना, less reactive metal है, less reactive metal है, उसके compound से उसी को displace कर देगा, बेदेखल कर दिया, ठीक है ना, मैं सब का color नहीं बता रहा हूँ, इस color वाले का पूरा वीडियोज मैंने बना रखा है, प्लीज आप उस वीडियोज को completely देख ले, ताकि सब का color याद हो जाए, next, zinc ले लिया, copper sulfate के साथ फिर reaction हुआ, फिर वहीं चीज, zinc sulfate, और यह copper जो है, separate हो जाएगा, ओके, तो इस तरह से, यह जो reaction है, वो displacement reaction है, तो अगर मुझे, इस reaction को define करना पड़े, तो मैं क्या बोलूँगा, कि reaction in which, more reactive element, displaces, the less reactive element, from its compound, are called displacement reaction, repeat करो, reaction in which, more reactive element, displaces, the less reactive element, from its compound, are called displacement reaction, ओके, और भी example ले लेता हूँ, जैसे, AZ, NO3, silver nitrate, react with copper, तो फिर यहाँ पे, displacement reaction, अब reaction को balance कर ले, तो, NO3, two time है, तो मैं क्या करूँगा, two say into, तो silver को भी balance कर लो, हो गया, तो इस तरह से, बहुत सारे displacement reaction, मुझे लिखने की जरूत नहीं पड़ेगी, आपको बस यहाँ पे reactivity table, अगर याद हो जाए, तो आप simply in reaction को लेख सकते हो, रही बात, किस किलर से किस किलर में change हुआ, तो इसका वीडियो जो अलेडी बन चुका है, आप उसे देखें, double displacement reaction क्या हुआ, देखो displacement में हुआ क्या था, कि एक compound है, उसमें, less reactive metals उसके साथ connected है, एक highly reactive metal आया, उसको displace कर दिया, double में क्या हुआ, कि दो substance होंगे, और दोनों के, जो metals होंगे, वो एक दूसरे के position को बस exchange कर देंगे, simple, यहाँ पर बेदखल किया गया, लेकिन उसको बेदखल करने के बाद, एक seat दे दी गई, पिछले case में ऐसा नहीं हुआ था, जैसे कि Na2SO4, react with barium chloride, BACL2, it gives barium sulfate, and NaCl, ठीक है, इस reaction को balance कर ले, तो सबसे पहले मुझे sodium दिख रहा है, reactant side में 2 है, product side में 2 कर लेता हूँ, उसके बाद chlorine भी balance हो चुका है, no doubt, barium single है, barium single है, sulfate पूरा है न, sulfate है, यानि sulfur एक है, sulfur इधर भी एक है, oxygen चार है, balance है यह, next, तो अच्चा, एक चीज और, यहाँ पे जो barium sulfate है, इसमें, यह barium sulfate जो है, white PPT के form में होता है, ठीक है, यानि यह solution में, insoluble होते हैं, next, AZ NO3, silver nitrate, react with NaCl, it gives, AGCL, and sodium nitrate, अब यहाँ पे जो AGCL है, फिर यह भी PPT के form में, अलग हो जाता है, ठीक है, आपको समझ में आ गया, कि displacement कैसे हुआ है, तो आप देख सकते हो, देखो, sodium, यहाँ पे देखिए आप, sodium sulfate था, तो sodium के साथ, chlorine चला गया, ठीक है, अब देखो, यहाँ पे दिमाग में, बच्चों के चल रहा हो, कि NaCl2 क्यों नहीं लिखा, यह नहीं होगा न, देखो, जो compound लिखा जाता है, वो उसके valency को देखते हुए, sodium की valency, प्लस बन होती है, और chlorine के माइनस बन, ठीक है न, इसलिए यह NaCl2 नहीं बनेगा, NaCl बनेगा, मतलब, यह ऐसा नहीं कि, valency भी exchange हो जाती है, ऐसा नहीं है न, valency जो atom की है, वहीं रहेगी, atoms exchange हो जाएंगे, ओके, atoms यह molecule exchange हो गए, लेकिन आप जो chemical formula उसका लिखोगे, वो valency के according लिखोगे, आपने एक चीज़ ऑफजर किया, कि यह जितने भी हमने एक्जामपल लिखे, इन में precipitate का formation हो रहा है, तो इस basis पे, इन reaction को precipitate reaction भी बोलते हैं, अब बात कर लेते हैं, यह दो अलग reaction, oxidation and reduction, देखो, oxidation है न, oxygen addition, और इससे बन चुका ही यह, oxidation, ठीक है, यानि, जिस reaction के अंदर, oxygen का addition हो, उसे, oxidation reaction बोलो गया आप, ठीक है, reduction, तो reduction मतलब, oxygen का reduction हो गया, oxygen का subtraction हो गया, ठीक है, तो oxygen, subtraction, तो यह हो जाएगा आपको, reduction, यानि, जहां से, oxygen का removal हो, जिस reactions में, oxygen का removal हो, वो आपका reduction है, और जिसमें, oxygen का addition हो, वो oxidation है, clear, साथ ही, अगर hydrogen के respect में बोलेंगे, तो यह बिल्कुल बात पलट जाएगे, यानि, जिस reaction में, hydrogen का addition हो, वो reduction है, जिस reaction में, hydrogen का addition हो, वो reduction है, यानि, मैं बोल सकता हूँ, कि इस case में, H जुड़ेगा, और oxygen हटेगा, इस case में हम बात करें, तो oxygen एड़ होगा, और hydrogen रिमूव होगा, clear, कुछी example से भी समझ लेते हैं, for example, copper react with oxygen, form copper oxide, तो addition of oxygen हुआ, तो इसलिए इसे क्या बोलोगे, oxidation, और example ले लेता हूँ, जैसे, H2S, hydrogen sulfide, जब oxygen के साथ react किया, तो sulfur और H2O, अब यहां पे सवाल खड़ा हो जाएगा, क्या, कि sulfur अलग हुआ, H2O बना, तो यहां पे, एक बात समझने की होगे, कि जिसके साथ, जिसके साथ, oxygen जुड़ा, उसका हुआ oxidation, और जिससे oxygen अलग हुआ, उसका हुआ reduction, फाइनली इस reaction में, दोना चीज़े हो रही है, कैसे तो देखो, H2S से, hydrogen हटा है, देख सकते हो, यानि इसे आप बोलोगे, यहां पे हुआ, किसका, hydrogen sulfide का oxidation, ठीक है, नेक्स्ट, O2, O2 था, oxygen के साथ, hydrogen का addition हुआ, तो फाइनली यहां पे क्या हुआ, reduction, मेरी बात समझ पा रहे हो न, आपको product साइट से नहीं देखना, आपको reactant साइट से नहीं देखना, मतलब कि oxygen के साथ, hydrogen जुड़ा, oxygen का हुआ reduction, किसका reduction हुआ, oxygen का, water का नहीं, फिर H2S के से hydrogen हटा, यानि किसका oxidation हुआ, तो hydrogen sulfide का oxidation हुआ, यह जवाब दोगे, ऐसे नहीं बोलोगे कि sulfur का oxidation हुआ, और जिस reaction के अंदर, यह दोनों हो, oxidation और reduction, ऐसे reaction को बोलते हैं, redox reaction, RED reduction reaction, और OX oxidation reaction, दोनों combine करते हैं, तो redox reaction, यानि जिस reaction के अंदर, oxidation और reduction दोनों हो, वैसे reaction को आप redox reaction बोलोगे,